नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर आपका स्वागत है care for all health and fitness में। मैं हूं abhishek chouhan. बात करें आज बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक की, जो है टॉपिक ऑन डिमांड, और वो है cavity. दांतों में cavity होती है, ठंडा गर्म लगता है या फिर दांत पीले होते हैं, और कहने का मतलब है दांतों से रिलेटेड जितनी भी प्रॉब्लम है उनको किस तरीके से हम नेचुरल तरीके से और जो कि टिप्स और ट्रिक्स होती है जो कि डॉक्टर एक dentist रिकमेंडेड करता है वो हम कैसे करें जिससे हमारे दांत लंबे समय तक बुढ़ापे तक हेल्दी रहे। सबसे पहले बात करें हम cavity होता क्या है। जनरली ये बच्चों को होती है, बट बच्चों को नहीं होती है, सभी एज के ग्रुप को होती है। बच्चे हो, वयस्क हो या फिर बूढ़े हो, सभी को होती है। और cavity सो लोग समझते हैं हमारे इंडिया में जो कि दांतों में कीड़े लगना, कहने का मतलब यही है, और वो सही भी है। cavity होता क्या है, तो क्या होता है जब भी आप ए, कोई ऐसी चीज़ खाते हैं या पीते हैं जिसमें शुगर की मात्रा ज़्यादा आती है, तो जो आपके मुंह के अंदर जो बैक्टीरिया रहते हैं वो क्या करते हैं, एक तरह का एसिड प्रोड्यूस करते हैं, और उस एसिड के साथ साथ आपके मुंह में बैक्टीरिया रहते हैं, फूड रहता है जो आप खाते हैं वो कई मुंह में लगा रहता है, और उसके कारण सलाइवा रहता है, जो लार रहती है वो सब रहता है। तो तीन चार चीज़ होने के कारण एक स्टिकी लेयर बन जाती है आपके दांत के ऊपर सामने नीचे कहीं भी, जो कि कहलाती है प्लेग, ठीक है। और लगातार प्लेग जो कि एक पीलापन आपको दिखता है अंदर के साइड जो पीलापन, या फिर जिसको देखे तो एक लगता है कि कैल्शियम जैसा लगा है, बट वो प्लेग रहता है। वो प्लेग क्या करता है, लगातार आपके दांतों से स्टिकी रहता है, चिपका रहता है, जिसके कारण आपके दांत की इफिशियंसी कम हो जाती है, वो कम हो जाता है, जिसके कारण वो क्रैक होने लग जाता है, और लगातार बैक्टीरिया होने के कारण उसके अंदर होल होने लग जाता है, क्रैक होने लग जाता है, cavity होने लग जाती है, और वो cavity की लेयर अलग अलग रहती है। अब बात करें cavity की स्टेज की, और ये चार तरह की स्टेज होती है, और आपके स्क्रीन पे एक डायग्राम आ रहा होगा, फोटो आ रहा होगा दांत का। ये चार डिगे रहती है, जिसमें से स्टेज थ्री और स्टेज फोर में ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। सबसे बात करें स्टेज वन की, तो स्टेज वन में डीके जो होता है, दांतों का गलना होता है, वह एम एन एल तक रहता है, जो कि आपके दांतों के ऊपर की सतह रहती है वहाँ तक रहता है। उसके बाद स्टेज टू आते है, अगर हम केयर नहीं करते तो एडवांस डीके हो जाता है, जिसके अंदर जो आपका एनामल है, जो आपका एम एन एल है, वो पूरा ही आपके ऊपर के लेयर है, वो पूरी वहाँ तक पहुँच जाता है वो cavity. उसके बाद है स्टेज थ्री, जिसमें पेन होने लगता है लोगों को, क्योंकि डीके इन डेंटिन, जो ऊपर एम एन एल के नीचे की जो सतह रहती है उसको कहते हैं डेंटिन, और वहां तक पहुंच जाता है वो, क्योंकि बैक्टीरिया धीरे धीरे होल बनाते हुए अंदर तक जाते हैं, जिसके कारण पेनफुल होता है। और उसके बाद आता है स्टेज फोर, जो आपके पल्प तक डीके चले जाता है, क्षेत्र चले जाता है, जहां पर आपको बहुत ही ज़्यादा पेनफुल होता है। तो जब स्टेज टू से स्टेज थ्री पे आता है, वहीं पर आपको ठंडा गर्म लगने लग जाता है। जब भी आप कुछ खाते हैं आपको दांतों में थोड़ा थोड़ा दर्द होने लग जाता है, और उसके बाद फिर ठंडा गर्म, जलन, स्वेलिंग, मसूड़ों में सूजन वगैरह सब वगैरह आने लग जाती है। तो इन सभी का एक ही इलाज है, जितना ज़्यादा आपके मुंह को साफ रख सकते हैं, पॉल्यूटेड नहीं हो, डर्टी नहीं हो, गंदा नहीं हो, तभी आपको ये सारी प्रॉब्लम सॉल्व होगी और बुढ़ापे तक आपके दांत टिके रहेंगे। अब बात करें कुछ पाँच से सात टिप्स की, अगर आप लगातार इसको आपकी रूटीन लाइफ में करेंगे तो आपको दांतों की प्रॉब्लम कभी नहीं होगी और लंबे समय तक आपके दांत चलेंगे। और जिन लोगों को cavity या ठंडा गर्म की प्रॉब्लम हो उन सभी के लिए भी ये ट्रीटमेंट है और ये टिप्स या ट्रिक्स है। तो सबसे पहली टिप्स है brush your teeth at least twice a day. कम से कम दिन में दो बार अपने दांतों को ब्रश साफ करें पेस्ट से। और यहाँ पर आपको एक बार सुबह करना है उठने के उठने के बाद और एक बार सोने से पहले। कई लोग क्या करते हैं, सोने एक ही टाइम ब्रश करते हैं, सुबह के टाइम, शाम के टाइम नहीं करते। उससे होता है कि दिन भर का आप जो खाते पीते हो उसके कारण रात को भी खाने के बाद जब आप सोते हो तो आपके मुंह में जो बैक्टीरिया है, हार्मफुल बैक्टीरिया, वो वहीं रह जाते हैं, जिसके कारण आपके टूट को डिके करते हैं, वो गलाते हैं और लगातार होने के बाद ही एक दिन में ये सब cavity प्लग वगैरह पीलापन नहीं आता, धीरे धीरे होता है। तो अगर आप ये सब दो टाइम ब्रश करेंगे तो डेफिनेटली आपको ये सारी प्रॉब्लम सॉल्व होगी। अब बात आती है कौन सा वाले toothpaste से यूज़ करें। देखिए मार्केट में बहुत सारे toothpaste आते हैं और कई बार लोगों को ज़रा सा ठंडा गर्म होने लग जाता है तो वो सेंसोडाइन यूज़ करने लग जाते हैं, क्योंकि टीवी में इस तरह से एड उन्होंने बनाया है। तो मैं आपको बता दूं मार्केट में कई सारे toothpaste अवेलेबल है जिसमें हर्बल भी है और नॉन हर्बल भी है। आपने देखा होगा जो भी कोलगेट, पेप्सोडेंट या फिर सेंसोडाइन या फिर क्लोजअप या ओरल भी आते हैं, ये सब केमिकल युक्त toothpaste है। मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करूंगा, देखिए मार्केट में जब herbal natural toothpaste toothpaste available है तो क्यों हम इस तरह को यूज़ करें। जब हमें प्रॉब्लम होगी तो डॉक्टर यूँ भी हमको रिकमेंडेड कर ही देगा, बट पहले ही हम क्यों इन चीज़ को यूज़ करें। अगर आपके दांत अच्छे हैं तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है प्लीज़ हर्बल toothpaste यूज़ करें। मैं मानता हूँ हंड्रेड परसेंट हर्बल कोई चीज़ नहीं आती, क्योंकि वहाँ तक आता है, आपके तक आता है तो वो प्रिजर्वेटिव और फिर वो झाग बनना और फिर वो सारी प्रॉब्लम Natural में नहीं हो पाती, तो उसके लिए कुछ ना कुछ आपको मिलाना पड़ता है। एटलीस्ट आपको दस, बीस, तीस, चालीस, पचास परसेंट तो आपको Natural मिल रहा है। तो यहाँ पर चार से पाँच इंडियन ब्रांड्स है जो कि काफ़ी ट्रस्टेड है, जैसे कि डाबुल, जैसे कि Dabur Red, पतंजलि का दंतकांति, वीको या बबूल। ये चार तरह के toothpaste है जो कि मार्केट में इजीली अवेलेबल और सब वेल ब्रांड है। इन चारों में से आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं, सबके लिंक नीचे है या फिर हर किसी किराने की दुकान पे ये सब मिलता है। कोलगेट, पेप्सोडेंट, ओरल बी या क्लोजअप, ये सारे केमिकल युक्त प्लीज़ toothpaste इसको ना करें। ये ना सोचे इसको यूज़ करने से आपके दांत सफ़ेद हो जाएंगे या फिर वो इस फ्रेश आपके स्मेल आएगी, तो प्लीज़ इसको यूज़ ना करें। अगर आपका मुंह साफ रहेगा तो वैसे स्मेल नहीं आती है। और जो सेंसोडाइन यूज़ करते हैं, टीवी में देखे कि ज़रा सा कुछ हो गया सेंसोडाइन यूज़ करें, प्लीज़ उसको ना करें। वो डॉक्टर रिकमेंडेड है, जब भी आपको कुछ ठंडा गर्म लगे तो वो नेचुरली ठीक हो सकता है, जो कि मैं बताने वाला हूँ। तो ऐसा नहीं कि आज लगाने कल से लेके आ गए, तो प्लीज़ इनको यूज़ ना करें। जब डॉक्टर रिकमेंडेड करे तभी आप इनको यूज़ करें। सेकेंड है जो कि हमारे इंडिया में बहुत ही कम यूज़ करते हैं, मुझे तो लगता है लोग करते नहीं है, clean between your teeth by dental floss.
Dental floss का एक आता है, एक थ्रेड टाइप आता है, वायर टाइप आता है, जो कि वैक्स से रहता है और दोनों दांतों के बीच में वायर से हमें करना पड़ता है। एक वायर टाइप रहता है जो कि दोनों दांतों के बीच को क्लीन करता है। वो हमारे यहाँ इंडिया में ज़्यादातर यूज़ नहीं होता है, बट अब लोग जो समझदार हो गए वो यूज़ करने लगे। अमेजॉन फ्लिपकार्ट पर मिलता है, सबके लिंक मैंने नीचे दिए, या फिर किसी भी मेडिकल स्टोर या फिर आजकल जनरल स्टोर पे भी मिलने लग गया। तो प्लीज़ आप वीक में एक या दो बार आपके दांतों को फ्लॉस का, डेंटल जो फ्लॉस का आता है उससे क्लीन ज़रूर करें। तीसरी बहुत इंपॉर्टेंट टिप्स है जो कि इंडिया में नहीं करते हैं बट अब करने लगे हैं, पर मुझे लगता है सभी को करना चाहिए। प्लीज़ एक बार आप वीक में एक या दो बार आपके फ्लोराइड बेस Mouthwash से आपको मुंह को ज़रूर धोए। फ्लोराइड बेस से क्या होता है, जनरली जितने भी आपके बैक्टीरिया या फिर आप जब खाते, देखिए दो लोग होते हैं, या तो मैक्सिमम लोग घर का खाना खाते हैं, बाहर कम ही खाते हैं, या फिर वो लोग जो बाहर ज़्यादा खाते हैं अनाप शनाप चीज़ ज़्यादा करते हैं। तो वो लोग जो घर का ज़्यादा खाना खाते हैं वो कम से कम वीक में एक बार हर संडे Mouthwash ज़रूर करें। फ्लोराइड बेस्ड जो आते हैं Mouthwash वो आसानी से किसी भी मेडिकल स्टोर में मिल जाते हैं पचास साठ रुपये में, और एक बार वीक में यूज़ करना तो आराम से तीन से चार महीने चलता है, जो चालीस पचास साठ रुपये का मिलता है। या फिर जो कि आसानी से डॉक्टर रिकमेंडेड भी करते हैं, या फिर जो मार्केट में ऑर्डिनरी Mouthwash आता है लिस्टरीन वगैरह, या फिर लिस्टरीन वगैरह, या फिर जो कोलगेट का भी आने लग गया आजकल, जो कि Mouthwash रहते हैं, तो प्लीज़ उनका यूज़ ज़रूर करें। ध्यान रखें वीक में एक बार करना है, और अगर आप ज़्यादा बाहर का खाते हैं उल्टा सीधा तो वीक में दो बार करें तीन दिन में, क्योंकि आप वैसे भी दिन में दो बार ब्रश कर रहे हैं तो आपको डेली जो वॉश करने की ज़रूरत नहीं। और लगातार जो Mouthwash रहते हैं फ्लोराइड बेस और दूसरे तरह के ऑर्डिनरी, ये क्या करते हैं, cavity जो बैक्टीरिया है उनको तो किल करके उसके अलावा जो प्लग प्लैक जो जमता है, पीलापन जिसके कारण दांत गलते हैं, उनको भी लगातार हटाने लग जाता है। और मेरे आपसे रिक्वेस्ट है प्लीज़ बच्चों को ना दे, दस साल से ऊपर के हो जाए तो हाँ वो यूज़ कर सकते हैं, बट मेरे आपसे रिक्वेस्ट है प्लीज़ उनको डेली दो बार ब्रश करना ज़रूर सिखाएं। बार टिप्स है ईट फाइबर रिच जितने भी तरह के फूड होते हैं और अवॉइड करें स्नैक्स को। अधिकतर ये बच्चे नहीं करते फाइबर रिच, जितने भी तरह के कार्बोहाइड्रेट प्री प्लान्ड मार्केट में स्नैक्स मिलते हैं, जैसे कि कैंडी हो गई या फिर चॉकलेट हो गई, इन चीज़ों को अवॉइड करें जितना कर सकते, कभी कभी खा सकते, लेकिन खाना भी हो तो मेरे आपसे रिक्वेस्ट है प्लीज़ खाने के बाद दिन भर अगर आपने खाया हो कुछ भी तो शाम को आके ब्रश ज़रूर करें। वो बच्चे, वो लोग जिनको प्लेक की प्रॉब्लम है, ठंडा गर्म की प्रॉब्लम है या फिर cavity की प्रॉब्लम है, तो वो कुछ समय तीन से चार मंथ इन सारी चीज़ों को बंद कर दे। और मैं जानता हूँ हर कोई चॉकलेट खाना चाहता है या फिर उल्टी सीधी एंडी बेंडी चीज़ खाना चाहता है, बट मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कुछ भी खाए शाम को आके आप ब्रश ज़रूर करें। लास्ट सेकंड टिप्स है वो लोग जिनको cavity की प्रॉब्लम ज़्यादा हो, ठंडा गर्म ज़्यादा प्रॉब्लम हो, तो प्लीज़ एक बार आपके dentist को ज़रूर जर, दिखाएं। डेंटल क्लिनिक आसानी से हर जगह है आजकल। और मैं आपको बता दूं डेंटल का चैनल इंडिया में ज़्यादा नहीं है। लोगों को जब प्रॉब्लम होती है, जब आप डेंटल क्लिनिक जाते हो तो या तो वहाँ बच्चे रहते हैं जो जिनके दांत सड़े हुए रहते हैं वो दिखते हैं, या फिर जिनके एंडे बेंडे ऊपर सीधे दांत रहते हैं वो ठीक कराते हैं, या फिर जो बूढ़े लोग रहते हैं जिनकी बत्तीसी बनानी हो या फिर वो हो, अधिकतर वो होते हैं। और जिनको प्रॉब्लम होती है वो बहुत कम रहते हैं, क्योंकि हमारे यहाँ पर दांतों का अवेयरनेस इतना ज़्यादा है ही नहीं। वहीं इंडिया को छोड़ के दूसरी जो कंट्री है वहाँ पर बहुत बूम है इस फील्ड में, dentist की बहुत अच्छी सैलरी रहती है, जॉब मिलता है उनको, क्योंकि वहाँ लगातार एक दांतों को, माउथ को क्लीन करना एक रूटीन चेकअप है। हर छः मंथ में लोग अपने dentist के पास जाते हैं और दांतों को दिखाते हैं ताकि और अगर प्रॉब्लम ना हो, ताकि क्लीन करते रहे, प्लेग हटाते रहे, cavity है तो वहाँ पर जो मसाला रहता पेस्ट है वो भर दे, या फिर दूसरी जो प्रॉब्लम हो वो सब ठीक हो जाए। हमारे इंडिया में इतना चलन नहीं, तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है प्लीज़ आपको जो भी सीरियस अगर प्रॉब्लम हो गई हो तो ऐसा नहीं है मार्केट से सेंसोडाइन लेके यूज़ करने लग गए। सेंसोडाइन से कुछ समय तक दांत रहते हैं, बट आपकी मेन जड़ की जो प्रॉब्लम है वो dentist ही ठीक करता है। तो मेरे आपसे रिक्वेस्ट है प्लीज़ जब भी आपको ज़्यादा प्रॉब्लम हो तो डॉक्टर को ज़रूर दिखाएं और साल में एक बार dentist को ज़रूर आप दिखाएं, कम से कम दो बार नहीं दिखा रहे हो तो एक बार तो दिखाइए। लास्ट टिप जो बच्चों के लिए, जो छः मंथ से लेके दो साल तक के बच्चे रहते हैं, जो कि छः मंथ के बाद वो बॉटल से दूध पीने लग जाते हैं और जाहिर सी बात है बहुत सारे बच्चे दूध पीते पीते सो जाते हैं, मुंह में बॉटल रखते ही पीते पीते सो जाते हैं। तो मेरे आपसे रिक्वेस्ट है प्लीज़ उन बच्चों को जैसे ही सोए बॉटल मुंह से निकाल दे, क्योंकि वो बच्चे जो कि बॉटल से दूध पी के सोते हैं उनके दांतों का स्ट्रक्चर बिल्कुल अलग होता है, बिगड़ जाता है, हो सकता नहीं है। और इसे कहते हैं नर्सिंग बॉटल टूथ डिके। ये जो टर्म है इसका मतलब है वो बच्चे जो दूध पीते पीते सोते हैं बॉटल से, उसके कारण उनके दांतों, वैसे भी बच्चों के दांत तो बहुत ही वीक रहते हैं और जब वो पीते पीते सो जाते हैं उनके जो मसूड़े हैं वो उन बॉटल को दबाते हैं तो उसके कारण उनके दांतों का पूरा स्ट्रक्चर बिगड़ता है, जिसके कारण आपके दांत बच्चे जब बड़े होते हैं तो उनके दांत बहुत ही खराब दिखते हैं। तो ये पाँच सात कुछ इजी टिप्स है मेरे हिसाब से सभी को करना चाहिए। ब्रश दो टाइम करें, वीक में एक बार Mouthwash ज़रूर करें, दांतों को क्लीन करे करें। जब भी कुछ खाए मेरे आपसे रिक्वेस्ट है प्लीज़ ब्रश ज़रूर करें और toothpaste हो सके तो नेचुरल ही यूज़ करें, या फिर मंजन भी आता है आपने देखा होगा पाउडर फॉर्म में पतंजलि का या फिर वीको का, जो कि और जो हर्बल वैसे भी बहुत सारे आते हैं, तो मेरे आपसे रिक्वेस्ट है प्लीज़ हर्बल ही यूज़ करें। ये फ्रेशनेस के चक्कर में सफ़ेद कोई भी जो पेस्ट है दांतों को सफ़ेद नहीं कर सकता, मैं आपको गारंटी के साथ कह देता हूँ। कोई भी पेस्ट चाहे आप कोलगेट यूज़ करें, पेप्सोडेंट करें, सफ़ेद बिल्कुल नहीं करते। दांत सफ़ेद होते हैं। अगर आपके दांत हेल्दी है, क्लीन है, ऑटोमेटिकली वो प्लेग नहीं जमेगा, पीलापन नहीं होगा, cavity नहीं होगी, तो सफ़ेद हंड्रेड परसेंट होंगे। तो मैं आशा करता हूँ आप डेली रूटीन समझ चुके होंगे। जिनको भी प्रॉब्लम है उनको शेयर ज़रूर करें, और अगर आपको इससे रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम हो तो नीचे कमेंट कर सकते हैं, या फिर मुझे या फिर मुझे Instagram at the rate live dot Abhishek पर मैसेज कर सकते हैं, फॉलो कर सकते हैं, या फिर मुझे व्हाट्सएप पे भी कर सकते हैं मैसेज या कॉल, उस सब की डिटेल आपकी स्क्रीन पे है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इसको लाइक करें। नेक्स्ट हेल्दी वीडियो में जल्द ही मिलेंगे, तब तक के लिए bye bye, thank you very much.